दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे मल्टीपल लॉन्ग विक कैंडल्स के बारे में। जब हमें किसी स्टॉक में ट्रेंड के डायरेक्शन में series of long wick candles बनते हुए देखने को मिलती हैं तो वहां पर एक रिवर्सल आने की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। उदाहरण के तौर पर मान लेते हैं कोई स्टॉक एक स्ट्रॉन्ग अपट्रेंड में था और जब वो एक की एरिया यानी रेजिस्टेंस के नीचे पहुंचता है तो वहां पर ऐसी कैंडल्स फॉर्म होने लग जाती हैं जिनका कि ऊपर का विक काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। तो वहां पर प्राइस एक्शन साइकोलॉजी हमें क्या बता रही है? वो हमें यह बता रही है कि बायर्स ने बार बार प्राइसेस को की रेजिस्टेंस एरिया के ऊपर ले जाने की कोशिश करी, लेकिन सेलर्स ने उन लेवल्स पर अपनी पकड़ को मजबूत बनाए रखा और इसीलिए हमें multiple long upper wick candles form होते हुए देखने को मिली। दोस्तों, शॉर्ट साइड के ट्रेड्स के लिए ये एक बेहतरीन सेटअप है और एक कंफर्मेशन कैंडल फॉर्म होने के बाद हम उस कैंडल की क्लोजिंग प्राइस पर शॉर्ट साइड में ट्रेड में एंटर कर सकते हैं। सिमिलरली, एक डाउन ट्रेंड में जब हमें किसी इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया के ऊपर multiple long lower wick candles form होते हुए देखने को मिले तो हम लोग लॉन्ग यानी बाय साइड की ट्रेड अपॉर्चुनिटीज ढूंढ सकते हैं।